नमस्कार दोस्तो स्वोगत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में दोस्तो RCB टीम से जोड़ी बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है जहां पर IPL 2022 के स्टार्टिंग के मैचेस से उनके तीन तीन खिलाडी बाहर हो गए हैं तीन बड़े जटके RCB टीम को लग चुके हैं अब इनके प्लेस पर RCB टीम की प्लेइंग 11 में कौन खेलते हो दिखाई देगा इसके लावा भाईयो क्या कुछ है और बड़ी अपडेट कौन रिप्लेस्मेंट है इनका इस सारी जानकरी आपको मैं आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ तो दुश्तों वीडियो को लास तक जरूर देखेगा वहीं अगर बे तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजेगा ताकि ऐसे ही डेली अपडेट साब तक हमेशा पहुचती रहे Only RCB के नाम से हमारा Telegram चैनल भी है अगर उसे जॉइन नहीं किये हो तो उसे भी आज से जॉइन कर लीजे वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और क्रिकेट की हर एक important news लगातर मिलती रहेगी तो भाईयो description box में आपको link मिल जाएगी फटा फट जाएगी वहाँ पर उसे भी जॉइन कर लीजे चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो RCB टीम ने mega auction 2022 से ऑस्टेलिया एक हिलाडियो में दो खिलाडियो को अपने squad में शामिल किया है जबकि एक हिलाडियो को RCB टीम ने पहले ही रेटेन कर लिया था Glenn Maxwell को टीम ने पहले ही रेटेन किया था 2021 में वो शानदर form में थे इसलिए उन्हें टीम ने रेटेन कर दिया Jason Berendorf और Josh Higelwood को अपने squad में शामिल किया है Berendorf जो है बाए हाथ के तेज गिंदबाज है वही Josh Higelwood दाए हाथ के तेज गिंदबाज है Higelwood के पास अच्छा खासा experience है और T20 में उनका form जो है काफी शानदार है मगर दोस्तो अब update यह आ रहे है कि Australia खिलाडी जो है 5 April के बाद ही IPL 2022 के लिए available रहेंगे जी हाँ दोस्तो बिल्कुल सई सुना आपने 5 April तक कोई भी Australia खिलाडी जो कि उनके central contract में है वो available नहीं रहेगा चाहे वो पाकिस्तान दोरे पे जाए या फिर ना जाए अगर उनके पास Australia बोर्ट का central contract है तो वो खिलाडी 5 April के बाद ही IPL 2022 खिलने के लिए उपलब धो पाएगा अब दूस्तो इसी वज़े से जोश हेजलवूड, ग्लेन मैक्सविल और जैसन बेरंडॉफ ये तीनो ही खिलाडी IPL 2022 में हमें 6 April से ही उपलब धोते हुँ दिखाई देंगे 6 April के पहले जितने भी मैचे सोंगे RCB टीम के लिए ये सब ही हमें मिस करते हुए दिखाई देंगे उसमें नहीं खेलेंगे अब सवाल ये उटता है कि आखिर कार ये तीनो ही खिलाडी नहीं खेलेंगे तो उनको टीम में रिपलेस कौन करेगा इनकी जगह पर प्लेइंग 11 में हमें खेलते हुए कौन दिखाई देगा तो भाईयो RCB टीम ने वहाँ पर कुछ अच्छे रिपलेस्मेंट लेकर रखे हैं स्कॉर्ड अच्छा बनाया था जिसके वज़े से कुछ नए खिलाडी इनको रिपलेस कर लेंगे प्लेइंग 11 में पहले खिलाडी के रूप में होंगे जोकि जॉस हेजर रूट को रिपलेस कर सकते हैं वह होने वाले हैं दोस्तों वहाँ पर डैविड विल्ली इंगलेंड टीम के ऑल राउंडर हैं बाया हाथ की गिनवाजी करते हैं और बल्ले बाजी में भी अच्छे जोहर दिखाते हैं इस वज़े से वह जॉस हेजर लूट को रिपलेस कर सकते हैं जब तक हेजर लूट नहीं आते हैं तब तक दो या थीन मैचों के लिए वह हमें खेलते हों आरसी भी टीम में इसके बाद दुफ्तों मैक्सवल को वहाँ पर रिपलेस करने वादे हैं फिन एरन जो की न्यूजिलेंड टीम के ओपनर बल्ले बाज हैं हीटिंग करने के लिए जाने जाते हैं वो ओपनिंग तो नहीं मगर नंबर तीन या चार पर हमें खेलते हों अज दरा सकते हैं जब तक मैक्सवल टीम में नहीं आते हैं टीम के साथ नहीं जूट जाते हैं दोस्तों यह तो होगे दो रिप्लेस्मेंट वहीं जैसे बैरन डॉफ को बैक अप देने के लिए वहाँ पर शर्फें रूतर फूर्ट जैसे खिलाड़ी मौजूद रहेंगे सकते हैं एक बेटर रिप्लेस्मेंट रहने वाला है प्लेइंग लेवन के लिए आर्सेबी टीम में जो कि हमें खेलते हो नजरा सकते हैं जब तक यह दोनों खिलाडी एवी लेवन नहीं रहते हैं स्टार्टिंग के मैचस के लिए दोस्तों यहीं थे कुछ बड़ी अपड दोस्तों